परंतु दूसरे दिन सुबह होते ही सलीम अपने चिकन की शॉप पर पहुंचकर चिकन बेचने लगता है। तभी थोड़ी देर के बाद सलीम के पास एक महिला आती है चिकन लेने के लिए और कहती है,
सलीम भाई दो किलो मुर्गे का चिकन दे देना। मेरे घर पर मेहमान आए हुए हैं, इसलिए मैं चिकन ले जा रही हूँ। जल्दी से दे दो।
ऐसा चिकन बनाकर दूंगा जो आपके मेहमान भी बिरयानी खाएंगे तो खुश हो जाएंगे।
तभी सलीम चिकन बनाने लगता है और थोड़ी देर के बाद उसे दो किलो चिकन बनाकर दे देता है। तभी थोड़ी देर के बाद सलीम के पास एक और कस्टमर आता है और सलीम उससे कहता है,
अरे छोटा भाई, बहुत दिनों में आए, क्या कहीं बाहर चले गए थे क्या? कितने दिनों के बाद आए हो तुम?
अरे सलीम भाई, थोड़ा बाहर काम करने गए थे। ऐसा करो, तुम दो किलो चिकन बना दो, बढ़िया बढ़िया लेग पीस डालना और तुम अपने हिसाब से सही करके बना दो।
तभी सलीम चिकन बनाने लगता है। दो किलो चिकन बनाकर छोटा को दे देता है। सलीम का चिकन का काम काफी अच्छा चल रहा था और सलीम चिकन बेचकर काफी अच्छे पैसे कमा रहा था। तभी एक दिन सलीम के पास एक पुलिस वाला आता है और सलीम से कहता है,
अरे सलीम, मैंने तेरा बहुत नाम सुना है। तू बहुत अच्छा चिकन बनाकर देता है। चल, एक किलो चिकन मुझे भी बनाकर दे दे।
तभी सलीम कहता,
अरे सर, चिकन बेचता हूं, अभी आपको सबसे अच्छा चिकन बनाकर देता हूं, जो एक बार खाओगे तो बार बार आओगे सलीम के पास।
वह सलीम चिकन बनाने लगता है और काफी अच्छी तरीके से चिकन बना रहा था। वह पुलिस वाले को चिकन दे देता है।
अरे मैं तो घबरा गया था पुलिस को देखकर। मैंने कहा आज मेरी दुकान बंद करवा देगा, मगर ऐसा करा नहीं, वह वो तो मेरा कस्टमर निकला।
सलीम अपनी चिकन शॉप बहुत अच्छे तरीके से और बहुत ईमानदारी से चलता। वह उसकी कमाई भी अच्छी होती थी, उसके कस्टमर भी ज्यादा थे और सलीम बहुत ईमानदार था। काफी ईमानदारी से अपनी शॉप चलाता था।